Very good morning student. Student as you all know मैंने लास्ट वीडियो में EXERCISE नंबर 12.4 का फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करवा दिया है, तो आज मैं सेकंड प्रॉब्लम से स्टार्ट करने वाली हूँ। तो चलिए देख लेते हैं सेकंड प्रॉब्लम का सोल्यूशन। तो सेकंड प्रॉब्लम के सोल्यूशन में स्टूडेंट आप यहाँ क्लियरली देख सकते हैं 25% ऑफ 80 केजी था, तो क्या करना है यहाँ पर 80 को आप मल्टीप्लाई कर लेंगे 25 अपॉन हंड्रेड से, ठीक है। 25 अपॉन हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके आप इन्हें सिंपल क्या करेंगे, सॉल्व कर लेंगे और सॉल्व करके यहाँ पे राइट कर देंगे, तो ये यहाँ पर इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। बहुत ही ईजी है, बस सिंपल इसे कैंसिल आउट करना। तो आप दोनों, मैंने दो क्वेश्चन किया है, इन दोनों को देख लेंगे। इसी तरह से जो बचे हुए दो क्वेश्चन होंगे आप उन्हें भी सॉल्व करेंगे। अब देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए यहाँ पे, यहाँ पर भी आपको सेम वर्क करना है स्टूडेंट, जिस तरह से आपने अभी सेकंड में किया है। तो चलिए देख लेते हैं इसका भी सोल्यूशन। तो यहाँ पर मैंने दो क्वेश्चन को सॉल्व करके लिख दिया है स्टूडेंट, तो आप बिल्कुल इसी तरह से सॉल्व करेंगे। जैसे अगर नंबर आपका मिक्स्ड में दे रखा तो पहले आप इसे इम्प्रॉपर में चेंज करेंगे, जो कि मैंने आपको फ्रैक्शन में सिखाया है, ठीक है। और फिर उसके बाद आप इसे सॉल्व करेंगे जिस तरह से मैंने यहाँ पर इसे सॉल्व किया है। और नेक्स्ट है question number third. Question number third में आपको स्टूडेंट परसेंट में बनाना है। सभी में आपको परसेंट को चेंज करना था और यहाँ पर आपको परसेंट में ही बनाना है। तो अब आप क्या करेंगे, इस बार आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर में, ठीक है। तो क्या आ गया यहाँ पे sixty upon two four zero into hundred, और अब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपका जो आंसर आएगा वो परसेंट में आएगा, ठीक है। आंसर में परसेंट लगाना आप नहीं भूलेंगे। तो यहाँ पर भी मैंने दो क्वेश्चन सॉल्व किया है। अब यहाँ पर मैंने क्या लिखा हुआ ये, तो स्टूडेंट यहाँ पर मैंने आ, लीटर को मिलीलीटर में चेंज किया है। क्यों लीटर को मिलीलीटर में चेंज किया है, तो स्टूडेंट कभी भी दो डिफरेंट यूनिट एक दूसरे को डिवाइड या मल्टीप्लाई नहीं कर सकती है, इसीलिए मुझे इसे, इस लीटर को भी मिलीलीटर में चेंज करना पड़ा। एक जैसी यूनिट होगी तभी हम सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर दोनों ही रुपए में थे तो किसी को दोनों ही पैसे में, सॉरी हाँ रुपए में थे तो इन्हें हमें चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, लेकिन यहाँ पर दोनों ही आ, दोनों अलग अलग हैं, एक मिलीलीटर में और एक लीटर में, इसलिए मुझे यहाँ पे चेंज करना पड़ा। तो लास्ट का सी आप कर लेंगे, वो दोनों ही किलोग्राम में है, तो वहाँ पर आपको चेंज नहीं करना होगा। चलिए अब देखते हैं हम लोग वर्ड प्रॉब्लम को। स्टूडेंट ये है आपकी word problem EXERCISE number two twelve point five. तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पे देख लेते हैं। A student got the eighty percent mark, mark out of the total of the five hundred, how many mark did he get. तो कोई एक स्टूडेंट है जिसने five hundred eighty, sorry, five hundred marks में से एट्टी परसेंट मार्क्स फाइंड किया है। तो आपको परसेंट में मार्क्स बताया गया है और नंबर में आपको बताना है कि नंबर में वो कितना फाइंड करेगा। तो ठीक है, चलिए देखते हैं इसका भी सोल्यूशन। तो देखिए इसका सोल्यूशन क्या लिखेंगे, सबसे पहले आप लिखेंगे मार्क्स कितना फाइंड किया परसेंट में उसने, एटी परसेंट। टोटल मार्क्स कितना है, फाइव हंड्रेड है और ही गॉट मतलब उसे कितना मिला, तो आप इसे सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो इसी तरह से आप अपनी कॉपी में लिखेंगे, पहले फर्स्ट वर्ड प्रॉब्लम लिखेंगे और इसके बाद आप इसे अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे। अब सेकंड प्रॉब्लम मैं अब आपको सिर्फ सॉल्यूशन दिखा रही हूँ, प्रॉब्लम पढ़ के समझ बता दे रही हूँ, आप लोग अपनी बुक में प्रॉब्लम देखते रहेंगे। जैसे सेकंड क्वेश्चन था, Anisha spend the eighty percent of her weekly income on food, if her weekly income is two thousand four hundred, how much money did she spend on food in a week. ये क्वेश्चन नंबर सेकंड का सॉल्यूशन है। ठीक है, आप लोग अपनी बुक में देखेंगे EXERCISE नंबर 12.5 का जो क्वेश्चन नंबर सेकंड है ये उसका सॉल्यूशन है। तो उसकी इनकम कितनी है, अनीशा की इनकम टोटल कितनी है, 2400 है और वो स्पेंड कितना कर रही है, तो आप क्या करेंगे 2400 को मल्टीप्लाई करेंगे 80 अपॉन हंड्रेड से और सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए थर्ड प्रॉब्लम का सोल्यूशन देख लेते हैं। थर्ड प्रॉब्लम भी आप स्टूडेंट अपनी बुक में ही देखेंगे। यहाँ पर 24 पीस एप्पल के गिवन है और फैज़ल उसमें 18 खा लेता है, तो आपको बताना था कि वो कितने परसेंट एप्पल खाता है। तो इस तरह से यहाँ पे से हम सॉल्व कर देंगे। ठीक है, प्रॉब्लम थर्ड लिखने के बाद ही आप स्टूडेंट सॉल्यूशन लिखेंगे, डायरेक्ट सॉल्यूशन नहीं लिखेंगे, वरना मैं आपको शो कर दे रही हूँ इधर प्रॉब्लम। देखिए थ्री हो चुका है यहाँ पे, क्लियर हो गया ना। आ, मैं लास्ट का थर्ड दिखा रही थी आपको। चलिए फोर्थ का भी सोल्यूशन देख लेते हैं हम लोग। Question number four, question number four में क्या था, एक क्विज़ है जिसमें से कि जो महक है वो सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन के करेक्ट आंसर देती है और उससे टोटल फोर्टी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आपको बताना है कि उसने कितने क्वेश्चन के आंसर किए। तो टोटल क्वेश्चन कितने थे, फोर्टी, और उसने कितने परसेंट के आंसर किए थे, सेवेंटी। तो फोर्टी अपॉन हंड्रेड में सेवेंटी से मल्टीप्लाई करके आप इसे सॉल्व कर देंगे तो ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का सॉल्यूशन। और अब लास्ट है इसका क्वेश्चन नंबर फाइव, इसे स्टूडेंट आप सेल्फ करेंगे। ठीक है, आप खुद इसको ट्राई करेंगे और सॉल्व करके सेंड करेंगे। तो इस तरह से आपका ये CHAPTER पूरी तरह से क्लियर हो जाता है। तो मैंने आपको सारे सॉल्यूशन दिखा दिए हैं। ये आपका था question number, EXERCISE नंबर 12.4 का सेकंड था, थर्ड था और फोर्थ था। तो मैंने सभी के दो दो किए हैं, बाकी सारे आप खुद से करेंगे। और इसके बाद मैंने यहाँ पे वर्ड प्रॉब्लम, ये वर्ड प्रॉब्लम फर्स्ट है, सेकंड, थर्ड एंड ये फोर्थ। ठीक है, और फिफ्थ आपको सेल्फ करना है।